नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। यह चूर्ण सिर्फ पाँच मिनट में खाने को पचा सकता है। पाचन शक्ति का अद्भुत उपाय और तो और यह मोटापे के कम करने के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। आइए जानते हैं इसी के बारे में। स्वस्थ शरीर को पाने के लिए पाचन दुरुस्त होना हमारे लिए बहुत अच्छा माना जाता है। हम जो कुछ भी खाते हैं उससे पाचन तंत्र शरीर को पहुंचाता है। पाचन तंत्र भोजन को ऊर्जा में बदलकर शरीर को पोषण और शक्ति देता है और हमारे रोग प्रतिरोध क्षमता को भी बढ़ाता है। पाचन क्रिया कमजोर हो जाने पर या खाना आपका अच्छे से पचता नहीं है और शरीर को अवश्य पोषण तत्व नहीं मिलता है। खराब पाचन से शरीर की इम्यूनिटी कमजोर होने लगती है, जिसके कारण बीमारियां होने की संभावना बिल्कुल बनी रहती है। अनहेल्दी लाइफस्टाइल और खाने पीने की बुरी आदतों का बुरा प्रभाव हमारे डाइजेशन पर पड़ता है। पाचन शक्ति मजबूत ना होने पर पेट में गैस, कब्ज, अल्सर, मोटापा, दुबलापन, बदहजमी, पेट और लीवर की बीमारी होने का खतरा अधिक बना रहता है। इसीलिए जरूरी है पाचन क्रिया ठीक करने के तरीके के बारे में जान लिया जाए। चलिए दोस्तों, पाचन शक्ति को बढ़ाने वाले घरेलू उपायों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले तो कमजोर पाचन क्रिया के कारणों को जानते हैं। बेवक्त खाना, नींद पूरी ना लेना, तनाव अधिक लेना, फास्ट फूड अधिक खाना, जल्दी से भोजन खाना, शारीरिक क्रिया कम होना यानी शारीरिक श्रम ना करना, एक ही जगह पर घंटों लगातार बैठ करके काम करना। कौन से घरेलू उपाय करें इसके लिए अब हम जानते हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक ले और इस पर नींबू का रस डालकर चूसे। इस घरेलू नुस्खे से पाचन क्रिया बहुत ज्यादा मजबूत होती है। इसके अलावा काला नमक, जीरा और अजवाइन बराबर मात्रा में मिलाकर और मिक्स कर कर इस मिश्र का एक एक चम्मच पानी के साथ सेवन करें। अजवाइन के पानी से भी पाचन मजबूत ज्यादा होता है। इलायची के बीजों को मिक्स कर कर चूर्ण बना ले और बराबर मात्रा में मिश्री मिला ले। तीन ग्राम मात्रा में यह देसी दवा दिन में दो से तीन बार खाएं। आंवले का पाउडर, भुना हुआ जीरा, सौंठ, सेंधा नमक, हींग और काली मिर्च मिला करके इसकी छोटी छोटी बड़ी बना करके सेवन करें। इस उपाय से पाचन शक्ति मजबूत होती है और इससे भूख भी बढ़ती है। इस उपाय से चर्बी शरीर में जमा नहीं होती है, जिससे मोटापे से छुटकारा मिलता है। पाचन क्रिया कैसे बनाए मजबूत? लगातार कई घंटों तक एक जगह पर ना बैठे। अगर आप अपने काम की वजह से आपको एक ही जगह बैठना पड़ता है या आपको एक ही जगह पर रहना पड़ रहा है तो एक से दो घंटे में पाँच से दस मिनट का ब्रेक ले और कुछ कदम चलें। खाना चबा चबा कर खाएं। धूम्रपान, तंबाकू और शराब से दूर रहें। तला हुआ और मसालेदार खाने से परहेज करें। रात को देर से सोने का आदत छोड़ दें। छह से आठ घंटे तक की पूरी नींद लें और सुबह, दोपहर और रात का भोजन सही समय पर करें ताकि आपको यह सब प्रॉब्लम बिल्कुल भी ना हो। तो पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए यह बेहद ही महत्वपूर्ण औषधियाँ दी। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।